हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ dhokla, जिसके लिए मैंने besan लिया है एक कटोरी और उसका हाफ मैं डालूँगी इसमें sooji और sooji और besan को मिक्स करके इसका dhokla तैयार करने वाली हूँ। बहुत जालीदार और टेस्टी बनकर तैयार होता है फ्रेंड्स। अब इसे मैं अच्छे से छान लूँगी ताकि इसमें कुछ भी गुठली ना रह जाए besan की। तो अभी मैं इसे अच्छे से छान के फ्रेंड्स दोनों को मिक्स करके छान लूँगी। अब छानने के बाद इसमें मैं ऐड करूँगी सबसे पहले हल्दी, एक चम्मच हल्दी, थोड़ा सा नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, और साथ में इसमें जाएगा हींग, जो इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा लगेगा इसमें हींग का। थोड़ी सी चीनी डालूँगी एक चम्मच। अब इसमें जाएगा नींबू का रस एक चम्मच और साथ में इसमें जाएगा रिफाइंड ऑयल, दो से तीन चम्मच हम इसे ऐड करेंगे, जिसे dhokla हमारा बहुत जालीदार बनता है फ्रेंड्स। अब इसमें दही जाएगी, जितना besan था उसकी हाफ कटोरी में इसमें दही ऐड करूँगी। इसे अच्छे से चम्मच के साथ मिक्स करने के बाद इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका बैटर तैयार कर लेंगे फ्रेंड्स। अब इसे एक ही डायरेक्शन में घुमाएँगे ताकि इसमें लम्स ना रहें और ये बिल्कुल, अ, स्मूथ बैटर हमारा बनकर तैयार हो गया है। अभी हम इसे ढक के रखेंगे थोड़ी देर के लिए ताकि sooji है जो हमारी वो फूलती है, उसे थोड़ी देर रेस्ट के लिए छोड़ेंगे। तो दूसरी साइड फ्रेंड्स मैं अपनी कढ़ाई रखूँगी, उसमें पानी ऐड करूँगी एक से डेढ़ गिलास। अब इसे तेज़ गर्म करना है, तेज़ आंच पे रखूँगी, रिंग डालकर इसे ढक के रख दूँगी जब तक कि बैटर सेट हो रहा है तो पानी मेरा गर्म हो जाएगा। अब दूसरी जगह मैंने अपना बर्तन है उसे ग्रीस कर लिया है ऑयल के साथ। अब बैटर जो है वो मेरा सेट हो चुका है, उसमें इनो डालूँगी एक चम्मच और उसमें जाएगा एक चम्मच पानी। पानी डालने के बाद जो हमारा बैटर है वो अच्छे से इसे हमें मिक्स करेंगे, एक्टिवेट हो जाता है इनो पानी डालने के साथ। तो इसे एक ही डायरेक्शन में घुमाएँगे। अभी इसे मैं ट्रांसफ़र करूँगी अपने बर्तन में। अच्छे से ट्रांसफ़र करने के बाद इसे एक बार हिला लूँगी ताकि इसमें एयर बबल्स ना रहें। तो कढ़ाई में एक प्लेट रखूँगी सबसे पहले नीचे और उसके बाद मैं इसे रखूँगी, ढक के रखूँगी इसे दस पंद्रह मिनट में। तो हम रखेंगे इसे तेज़ फ्लेम पे और उसके बाद दस मिनट के लिए स्लो फ्लेम पे रखेंगे। अभी मैं तड़का तैयार कर रही हूँ। कढ़ाई में घी डाला है एक चम्मच, इसमें जाएगी राई। जब राई तिड़क जाती है तब हम उसमें डालेंगे थोड़ा सा हींग, इसमें जाएगा कड़ी पत्ता, हरी मिर्ची, थोड़ा सा नमक डालूँगी टेस्ट के अकॉर्डिंग और साथ में इसमें पानी ऐड करूँगी। तो मैंने हाफ गिलास पानी इसमें डाला है। तो पानी डालने के बाद हम इसमें डालेंगे चीनी एक से डेढ़ चम्मच और नींबू का रस डेढ़ चम्मच। अब देखो फ्रेंड्स, ये मेरा dhokla है वो बनकर तैयार हो गया है। टूथपिक से मैं इसे चेक कर रही हूँ, सेंटर से भी और साइड से भी। ये बिल्कुल ही देखो क्लीन आया है, तो इसका मतलब हमारा जो dhokla है वो बनकर तैयार है। बहुत ही अच्छा बना है। देखो फ्रेंड्स, जालीदार है। आप साइड से इसे देख सकते हैं कि फ्रेंड्स ये पूरा जालीदार बना हुआ है और ये बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार हुआ है। फ्रेंड्स, इसे कट करके दिखाती हूँ आपको मैं कि ये अंदर से कितना जालीदार है।
कट करने से हमें पता चल जाता है कि हमारा dhokla अच्छा बना है कि नहीं बना। अगर वो इजीली कट हो जाता है तो फ्रेंड्स इसका मतलब हमारा dhokla परफेक्ट बना है। तो इसके पीसेस जो हैं वो अच्छे से कट हो रहे हैं। अभी थोड़ा सा गर्म था इसलिए थोड़ा काटने में मेरे को थोड़ी दिक्कत हो रही है। तो अगर हम इसे पूरा ठंडा करके काटते हैं तो ये बहुत अच्छा बनकर तैयार होता है। ऊपर से मैं <clears throat> इसके तड़का डाल दूँगी हरी मिर्ची कड़ी पत्ते का, और इसे डाल के थोड़ी देर के लिए रेस्ट के लिए छोड़ूँगी। सूजी जो है वो सारा तड़का रस है जो अंदर तक सोख लेगी और उसका फ्लेवर बहुत बढ़िया आएगा इसके बाद। तो ये देखो फ्रेंड्स, मेरा ही रेसिपी बनकर तैयार हो गई है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो हमें बताना कमेंट बॉक्स में, लाइक और शेयर कमेंट जरूर करना फ्रेंड्स। Thank you friends.